Welcome back guys. तो आज की वीडियो में सबसे पहले तो गाइस थैंक यू कि आज Bhavik Tutorials के टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स पूरे हो गए गाइस। और जल्दी से मैं गिफ्ट आपके लिए रेडी कर रहा हूँ, जैसे ही लॉकडाउन खत्म होएगा मैं उसे ऑर्डर कर दूंगा और एक वीडियो आ जाएगा। तब तक आप कमेंट में टाइप कर सकते हैं क्या मैं गिव अवे देने वाला हूँ गाइस। और आज के वीडियो पे आते हैं। आज का वीडियो रहेगा गाइस ड्यूअल बूटिंग पे। ड्यूअल बूटिंग मीन्स एक फोन में दो सिम, एक बॉयफ्रेंड साथ दो गर्लफ्रेंड, ये गलत है। सो ड्यूअल बूटिंग मीन्स आप एक ही कंप्यूटर या एक ही लैपटॉप में दो Operating System अलग चला सकते हो, जैसे विंडोज़ और मैक या लिनक्स और विंडोज़ या कोई भी दो Operating System चला सकते हो बहुत ही आसानी से, कुछ ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस के। बट बहुत लोग क्या करते हैं कि ड्यूअल बूटिंग के टाइम पे पार्टीशंस क्रिएट नहीं करते प्रॉपर, और उसकी वजह से विंडोज़ करप्ट हो जाता है, यानी उसका विंडोज़ भी नहीं चलेगा, लिनक्स भी नहीं चलेगा, दोनों चले जाता है गाइस। तो आज के मैं वीडियो में थोड़ा सा लंबा रहेगा, उसमें प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस के साथ बताऊंगा पार्टीशंस कैसे क्रिएट करते हैं, kali linux कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है, वो सब मैं बताऊंगा। और बस थोड़ी सी रिक्वायरमेंट लिस्ट है वो चाहिए रहेगी आपको। एक यूएसबी चाहिए रहेगी, कम से कम चार जीबी की रहेगी तो चलेगा यूएसबी स्टिक। दूसरी चीज़ जो चाहिए वो है थोड़ा सा टाइम वाइज, एटलीस्ट ये installation को फुल installation के एक से दो घंटे का टाइम लगेगा, क्योंकि काली एक बहुत बड़ी फाइल है, बहुत बड़ा Operating System है। और अब आते हैं कि काली ही क्यों इंस्टॉल करना चाहिए kali linux। तो kali linux इसलिए इंस्टॉल करना चाहिए क्योंकि kali linux में ना गाइस बेसिकली बहुत सारे प्री इंस्टॉल्ड हैकिंग टूल्स आते हैं जो आपको एक बार हाथ साफ तो करना चाहिए kali linux पे। तो kali linux अगर ट्राई नहीं किया ना गाइस तो कुछ नहीं किया। तो kali linux बहुत ही एक आसान सा सॉफ्टवेयर है, बहुत ही इजी सॉफ्टवेयर है। उसके कंपैरिजन में बहुत सारे मार्केट में जैसे पैरेट ओएस, उबंटू, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं, बट वो थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड है, मैं बोल सकता हूँ कि बहुत लोगों को समझ में नहीं आएगा। तो ये kali linux एक बार ट्राई करो, अपना हाथ साफ करो, थोड़ा सा हैकिंग करो, बहुत ही मजा आएगा। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा सॉफ्टवेयर है गाइस, बहुत ही नई चीज जानने मिलेगी आपको। तो डायरेक्ट अभी हम लोग चलेंगे मेरे पीसी पे गाइस। तो विदाउट एनी फर्दर ड्यू मैं भाई को साथ देख रहे Bhavik tutorials, let's get started. So guys यहाँ पे हम आ चुके हैं मेरे पी सिक्स के स्क्रीन पे। तो यहाँ पे गाइस हम लोग पूरा जो है माल मसाला काम करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जगह क्रिएट करनी पड़ेगी, डिस्क पार्टीशन क्रिएट करना पड़ेगा kali linux के लिए। अगर हम लोग विंडोज़ के साथ उसको इंस्टॉल करते हैं विंडोज़ के ड्राइव में तो गड़बड़ होने का चांसेस है, आपका विंडोज़ भी उड़ जाएगा और काली भी उड़ जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे हम लोग डिस्क पार्टीशन क्रिएट करते हैं। आपको अपने स्टार्ट मेन्यू में जाना है और यहाँ पे आपको डिस्क लिखना है आपको तो यहाँ पे जैसे ही लिखेंगे तो यहाँ पे create and format hard disk option आ जाएगा पार्टीशन का। तो जैसे ये क्लिक करेंगे तो ऐसा कुछ विंडोज़ आएगा। तो यहाँ पे गाइस आपको दिखा देता हूँ क्या है एक्चुअल में जो सीन है ना गाइस, ये मेन चीज़ है। यहाँ पे आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना है, क्योंकि ये चीज़ अगर आपने प्रॉपरली नहीं की तो गाइस आपका प्रॉपर इंस्टॉल नहीं होएगा। तो मैं पहले ही बोलता हूँ, अगर किसको नहीं मालूम कैसे डिस्क पार्टीशन क्रिएट करते हैं, बहुत ही ईजी है, सिंपल सा है। तो एटलीस्ट यहाँ पे आपको फोर्टी जी बी इसका आपको स्टोरेज kali linux को देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा सी ड्राइव है, डी ड्राइव है और मैंने ये और एक ड्राइव क्रिएट किया है, जे ड्राइव वर्चुअल मशीन के लिए बेसिकली। और यहाँ पे ये दो देख सकते हैं, ये दोनों में मैंने काली इंस्टॉल किया है, पहले से ही इंस्टॉल किया है मैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आपको क्रिएट करना है कोई भी पार्टीशन। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं ये पार्टीशन को अगर डिलीट करना है मेरे को, तो यहाँ पे डिलीट वॉल्यूम का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। तो ये फ्री स्पेस हो गया गाइस। तो ऐसे ही आपको अपने कंप्यूटर में फ्री स्पेस क्रिएट कर लेना है। कोई भी आप ड्राइव में से स्पेस लेना चाहते हो, अगर सपोज मैं ये डी ड्राइव में मेरे पास, तो ये फुल यूज़ नहीं हुआ है, मेरे पास ऑलमोस्ट हंड्रेड जी बी का ये स्टोरेज है ड्राइव में, तो मैंने सिर्फ पचास जी बी ही यूज़ किया, तो मेरे को इसमें से चालीस जी बी बाहर निकालना है। तो यहाँ पे राइट क्लिक करके स्क्रीन श्रिंक वॉल्यूम का ऑप्शन है गाइस, उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा टाइम लगेगा बट हो जाएगा पार्टीशन आपका। तो यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा, एटलीस्ट एक दो मिनट लगेगा, ज़्यादा तो टाइम मिनट नहीं लगेगा। और यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन आ गया आपको कि कितना आपको निकालना है यहाँ पे। तो ये सब सारा एमबी में होएगा गाइस वर्क, तो आप दे देख लीजिए वैसे आपको कितना निकालना है। मैं फोर्टी जी बी रिकमेंड करूँगा kali linux के लिए, kali linux के लिए फोर्टी जी बी आपको निकाल के साइड में रख लेना है। तो यहाँ पे मैं श्रिंक नहीं करूँगा फ़िलहाल तो मेरे पास। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जैसे कि फोर्टी टेन जी बी का फ्री स्पेस क्रिएट किया है, तो वैसे ही आपको फोर्टी जी बी का करना है गाइस। मैं पहले से ही बोल रहा हूँ आपको फोर्टी जी बी का फ्री स्पेस क्रिएट करना है। उसके बाद क्या करना है गाइस, अभी हम लोग को करना क्या है, अभी हम लोग करेंगे डाउनलोड करेंगे kali linux का फाइल। तो यहाँ पे आपको गूगल क्रोम में जाना है गाइस, और यहाँ पे kali linux का जो एक ऑफिशियल वेबसाइट है उसी में जाना है गाइस। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जहाँ से जा सकते हो। और यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद kali linux का ऑप्शन आ जाएगा, उस पर क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे आप पहुँच जाएंगे ऐसे विंडोज़ पे। तो यहाँ पे आपको ढेरों सारे इतने सारे वर्जन्स मिलेंगे ना काली के, बहुत सारे वर्जन हैं। तो आपको इनमें से सिर्फ एक ही वर्जन डाउनलोड करना है, वो मैं आपको बताता हूँ गाइस। तो यहाँ पे आपको देखना है आपके कंप्यूटर के हिसाब से थर्टी टू बीट है या सिक्सटी फोर बीट है। अगर नो, ये दोनों नहीं मालूम क्या है, कंप्यूटर के ही एक पार्ट रहते हैं थर्टी टू और सिक्सटी फोर। तो यहाँ पे मैं सबसे अगर नहीं मालूम आपको कितने बिट का है कंप्यूटर आपका, तो खाली आपको करना क्या है, ये kali linux sixty four bit installer यही डाउनलोड करना है गाइस।
ये काली लिनक्स लाइव वाला नहीं जाना, ना काली लिनक्स नेट इंस्टॉलर, ये दोनों में आपको डाउनलोड ही नहीं करना है लाइव और नेट इंस्टॉलर, पहले ही बोल दे रहा हूँ। यहाँ पे आपको Kali Linux 64 bit installer दिख रहा है, वो ही डाउनलोड करना है, ये ही डाउनलोड करना। अगर दूसरा कोई किया तो ये पूरा installation सेटअप्स गड़बड़ हो जाएगा गाइस। तो इस पर क्लिक कर सकते हैं, ये डाउनलोड होना चालू हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे नीचे डाउनलोड होना चालू हो गया। अगर नहीं चाहते, अगर ऐसे नॉर्मल डाउनलोड करना और टॉरेंट में चाहते हो तो यहाँ पे टॉरेंट का भी ऑप्शन है, टॉरेंट पे क्लिक करोगे तो टॉरेंट फाइल भी डाउनलोड हो जाएंगी। अगर टॉरेंट के ऐसे नहीं जान, जानते क्या है तो मैंने आई बटन पे आपको मिल जाएगा देखने के लिए गाइस। तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं मेरी ये फाइल तो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हूँ, इसलिए मैं कैंसिल कर देता हूँ। अभी आपको क्या करना है गाइस, अभी आपको अपनी यूएसबी इनपुट करनी है। एक यूएसबी स्टिक तो चाहिए गाइस आपको, एटलीस्ट फोर जीबी की यूएसबी स्टिक चाहिए, तो वो अपने कंप्यूटर में डाल लीजिए। उसके बाद क्या करना है, ये एक सॉफ्टवेयर है गाइस जो बूटेबल ड्राइव क्रिएट करने के लिए टाइम काम आता है गाइस। तो ये सॉफ्टवेयर आपको डाउनलोड कर लेना है। ये ज़्यादा एमबी का नहीं है, एक एमबी का है और ये फुल्ली सेफ सॉफ्टवेयर है गाइस। तो इस पर डाउनलोड कर लेता हूँ मैं अभी। यहाँ पे डाउनलोड करने के बाद देख सकते हैं जैसे फटाक से डाउनलोड हो गया गाइस। अभी क्या करना है, इस पर क्लिक करना है गाइस और परमिशन दे दीजिए। और अब क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं मैंने तो अभी तक पेन ड्राइव नहीं डाली, तो मैं पेन ड्राइव डाल लेता हूँ पहले तो यहाँ पे, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पेन ड्राइव डाल ली और मेरा फोर जी बी की पेन ड्राइव है वो दिखा रहा है गाइस। तो मैंने पहले से इसमें इंस्टॉल किया है। अगर आपका कुछ डेटा रहेगा पेन ड्राइव में तो अपने आप फॉर्मेट हो जाएगा, इसलिए वो बैड डेटा को बैकअप कर लीजिए। और यहाँ पे हम लोग क्या करना है, यहाँ पे बूटेबल सिलेक्शन है, बूट सिलेक्शन में इसको कुछ चेंज मत कीजिए गाइस। यहाँ पे सिलेक्ट का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कीजिए। और यहाँ पे आपने जहाँ पे अपने ये जो फाइल डाउनलोड की है ना काली लिनक्स की, जो थर्टी टू जी बी वाली थी, बड़ी वाली ये फाइल इंस्टॉलर, ये लोकेट कीजिए कहाँ पे आपने डाउनलोड की है, यहाँ पे जाके सिलेक्ट कर सकते हो। मैंने डी ड्राइव में यहाँ पे देख सकते हैं काली लिनक्स है, वो मैंने डाउनलोड किया गाइस। तो ये मैं सिलेक्ट कर लूँगा गाइस। तो ये मैंने सिलेक्ट कर ली। तो अब क्या करना है गाइस, अभी आपको ये चीज़ सिलेक्ट करनी है पार्टीशन स्कीम। तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, एम बी आर और जी पी टी। तो ये आपको अपने हिसाब से सिलेक्ट करना है, अगर आपकी हार्ड डिस्क के हिसाब से। अगर आपको नहीं मालूम कैसे ये क्या है तो मैं आपको सिंपल सा एक बता देता हूँ। यहाँ पे स्टार्ट मेन्यू में जाइए और डिस्क पार्टीशन में आपको फिर से जाना पड़ेगा यहाँ पे। तो जैसे यहाँ पे देखते थे मैंने डिस्क पार्टीशन में लिखा है यहाँ पे, और यहाँ पे ये वाला जो पहले हम लोग ने किया था ना, वही आपको उसमें जाना है डिस्क पार्टीशन पे। और यहाँ पे जाने के बाद आपको देख सकते हैं ऐसी ये हमारी मेरी डिस्क है गाइस। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगी आपकी ड्राइव, उस पर राइट क्लिक करना है आपको और यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पे जाना है।
प्रॉपर्टीज़ के अंदर वॉल्यूम के अंदर गाइस यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएगा कि पार्टीशन स्टाइल, तो ये आपको आपका कौन सा रहेगा, आपका एम बी आर रहेगा या जी पी टी रहेगा, वो आपके हिसाब से सिलेक्ट करना है। मेरा एम बी आर है इसलिए मैं यहाँ पे एम बी आर सिलेक्ट कर रहा हूँ गाइस। और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको सिर्फ स्टार्ट क्लिक करना है बस। जैसे आप स्टार्ट क्लिक करेंगे तो ये पूरा प्रोसेस होएगा। और ये गाइस इतना ही नहीं, ये कंप्लीट होने के बाद आपका यूएसबी स्टिक में काली इंस्टॉल हो जाएगा। तो एक बूटेबल डिवाइस क्रिएट हो जाएगा, यानी kali linux का जो भी सेटअप रहेगा ना वो आपकी पेन ड्राइव में आ जाएगा, आपके पीसी में नहीं आएगा। अभी भी सेटअप बहुत बाकी है गाइस, थोड़ा वेट कीजिए। तो जैसे ही ये आपका पूरा प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा गाइस, उसके बाद क्या करना है, आपको सब कुछ बंद करना है। पहले तो सब कुछ बंद कर दीजिए पहले और एग्जिट कर लीजिए। और यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे आप जाके शट डाउन करना है पहले कंप्यूटर, उसके बाद मैं प्रोसेस बताता हूँ आपको करना क्या है गाइस। शट डाउन करने के बाद आपको गाइस आपको करना है कि पेन ड्राइव आपको इनपुट करना है और मल्टीपल बूट में जाना है गाइस। मैं बता दूंगा कैसे करना है। यहाँ पे स्क्रीन पे आपको ऑप्शन दिखेगा कि कौन सी की दबानी है मल्टीपल बूट्स में जाने के लिए। तो सब कंप्यूटर या सब पीसीस के, सब लैपटॉप्स के कंपनी के अलग अलग कीज़ रहते हैं। मेरी एफ ट्वेल्व और डिलीट है, मेरा एसर का लैपटॉप है तो उसके लिए एफ ट्वेल्व और डिलीट बटन दबाना पड़ता है स्टार्टिंग में। तो जैसे मैं कंप्यूटर बंद करके फिर से स्टार्ट करूँगा ना स्टार्टिंग में जब, तभी आपको मैं ये दो बटन दबाना है। तो मैं दिखा दूंगा कैसे करना है आपको। तो मैं फ़िलहाल शट डाउन कर लेता हूँ अपना पीसी। तो यहाँ पे गाइस मैं ये की दबा देता हूँ, जैसे ही मैं अपना कंप्यूटर स्टार्ट होएगा गाइस, तो आपको भी अपने कंप्यूटर में जैसे स्टार्ट करोगे तो, तो वो क्रीप की प्रेस करनी है जो आपके कंप्यूटर या पीसी के लिए है। तो यहाँ पे गाइस वैसे ही स्टार्ट होएगा पीसी और बटन दबाऊंगा तो यहाँ पे बूट मेन्यू आ जाएगा गाइस मेरा। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हैं पहला जो है मेरा हार्ड ड्राइव है, दूसरा मेरा सी डी रोम है और तीसरा जो चीज़ है वो मेरा नेटवर्क स्लॉट है या ने-, नेटवर्क अडेप्टर बोल सकते हो। और तीसरी जो चौथी जो चीज़ है ना गाइस वो मेरा यूएसबी है, तो यूएसबी सिलेक्ट करना है, आपको भी यूएसबी सिलेक्ट करना है गाइस। और यहाँ पे हम पहुँच जाएंगे डायरेक्ट अपने काली बूट इंस्टॉलर में, kali linux के इंस्टॉलर में गाइस। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे ग्राफिकल इंस्टॉल सिलेक्ट करना है, एंटर करना है गाइस। आपको दूसरा कोई ऑप्शन में जाने की ज़रूरत ही नहीं है गाइस आपको। तो यहाँ पे मैं भी चला जाता हूँ अपने काली इंस्टॉलर में, सॉरी ग्राफिकल इंस्टॉल में, और एंटर कर लेता हूँ। जैसे एंटर करेंगे तो यहाँ पे गाइस देख सकते हैं हम लोग इंस्टॉलर में आ जाएंगे गाइस। तो यहाँ पे थोड़ा सा कुछ लोड होएगा वैसे, और यहाँ पे हम लोग अंदर आ जाएंगे kali linux के इंस्टॉलेशन सेटअप पे।
तो यहाँ पे हम आ चुके हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एंटर करना है, बेसिकली इंग्लिश सिलेक्ट करना है, दूसरा कोई लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हैं आप। और यहाँ पे मैं इंडिया सिलेक्ट करूँगा, मैं इंडिया से हूँ, अगर आप जो देश में रहते हो वो सिलेक्ट कर सकते हो और एंटर कीजिए। और यहाँ पे मैं अमेरिकन इंग्लिश प्रीफर करता हूँ, इसलिए वो सिलेक्ट करूँगा। आप बांग्लादेश या दूसरा कुछ करते हो तो वो सिलेक्ट कर सकते हो। और कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे गाइस ये काली लिनक्स हम लोग का हार्डवेयर डिटेक्ट करेगा कि क्या है हम लोग के हार्डवेयर में, क्या हार्ड ड्राइव है या क्या नेटवर्क अडेप्टर है। तो यहाँ पे एक चीज़ जो आपको याद रखनी है कि आपको इसको वाईफाई से कनेक्ट नहीं करना। तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे आपको, शायद एक दिखेगा कोई ना दिखेगा। तो यहाँ पे मैं इंटरनेट सिलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास कुछ है नहीं इंटरनेट पे कनेक्टेड, और यहाँ पे मैं वायरलेस कनेक्ट नहीं करना चाहता और वायरलेस कनेक्ट करना भी नहीं है। तो यहाँ पे मैं इंटरनेट सिलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि उसमें कुछ है ही नहीं। और यहाँ पे मैं कंटिन्यू करूँगा और जैसे स्कैन करने का यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे दिखाएगा internet sorry network auto configuration fail. तो ऐसा दिखाए तो अच्छा है गाइस। एंटर कीजिए, कंटिन्यू कीजिए और नीचे यहाँ डू नॉट कॉन्फ़िगर का जो ऑप्शन है वो क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इंटरनेट अभी हम लोग को कनेक्ट नहीं करना इससे काली से, ना तो वो गड़बड़ हो जाएगी। और यहाँ पे होस्ट नेम काली रहेगा, आप भी काली डाल लें। और उसके बाद यहाँ पे जो यूज़र नेम है वो आप डाल सकते हैं, मैं लिनक्स डाल लेता हूँ और एंटर कीजिए। और यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा यार एंटर करने का, और फिर से यहाँ पे ऑप्शन आएगा पासवर्ड डालने का। तो पासवर्ड आपके हिसाब से आप डाल सकते हो। मैं one two three four five six डालता हूँ, सिंपल सा सिंपल पासवर्ड रखना चाहिए। और यहाँ पे जो डिस्क है वो डिटेक्ट करेगा हम लोग का काली लिनक्स। और यहाँ पे देखेंगे अब जो काम है गाइस वो हम लोग का मेन काम रहेगा गाइस, जो है पार्टीशन क्रिएट करना प्रॉपरली। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि ऑप्शन आएगा पार्टीशन का, तो यहाँ पे आपको मैनुअली सिलेक्ट करना है, यहाँ पे ऑटोमेटिक कोई प्रोसेसर नहीं करना है ना तो आपका विंडोज़ उड़ जाएगा। तो यहाँ पे मैनुअल सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे मैंने फोर्टी जी बी का जो क्रिएट किया था वही है, और यहाँ पे हम लोग इसमें से दस जी बी बाहर निकाल लेंगे पहले तो। तो यहाँ पे टेन लिखेंगे हम लोग पहले और कंटिन्यू करेंगे। और यहाँ पे बिगनिंग में चाहिए अपने को, और यहाँ पे गाइस ये स्वैप फाइल क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे जाके स्वैप एरिया सिलेक्ट करना है फर्स्ट में, और नीचे जाके बूटेबल फ्लैग जो है वो ऑन कर देना है आपको, और कुछ नहीं करना। बूटेबल फ्लैग ऑन करने के बाद आपको सिर्फ डन सेटिंग्स पे करना है। यहाँ पे मैं पहले बूटेबल ऑन कर लेता हूँ, तो उसके बाद आपको नीचे डन सेटिंग्स पे जाना है, डन और कंटिन्यू करना है, यहाँ एंटर कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो स्वैप फाइल क्रिएट हो गई। अभी जो मेन चीज़ है ना गाइस वो है ये, इस पर हम लोग सारी बेसिक सिस्टम इंस्टॉल करेंगे सारे थर्टी जी बी पे। तो यहाँ पे क्रिएट न्यू पार्टीशन पे जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे ये तो पूरा ही चाहिए हम लोग को, तो कंटिन्यू कर देंगे, कुछ चेंज नहीं करेंगे। उसके बाद अब यहाँ पे गाइस ये जो है ना ई एक्स टी फोर ही रहना चाहिए, E X T four journal journal file system और उसके बाद माउंट पॉइंट में अपने को रूट फाइल ही चाहिए गाइस, तो रूट फाइल ही सिलेक्ट करना और कुछ मत करना। और ये जो सेटिंग्स है वो सब सेम आप चेक कर सकते हो, कॉपी कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे आपको डन सेटिंग्स ऑफ पार्टीशन पे क्लिक करना है और एंटर कीजिए। और यहाँ पे देख सकते हैं जैसे हम लोग का दो चीज़ क्रिएट हो गया, एक स्वैप फाइल और एक मेन फाइल। तो और यहाँ पे और एक चीज़ है गाइस कि यहाँ पे ऊपर जहाँ पे प्राइमरी लिखा है ना गाइस, वो सबको हाथ ही नहीं लगाना है, वो सब है गाइस विंडोज़ की फाइल। अगर विंडोज़ को हाथ लगाओगे तो आपका विंडोज़ उड़ जाएगा, इसलिए उसको हाथ ही मत लगाओ, समझा। और उसके बाद यहाँ पे लास्ट में हम लोग क्या करने वाले हैं, फिनिश पार्टीशंस, बस उस पर क्लिक कीजिए। और अभी आपको पूछेगा कि आपको जो चेंजेस किए हैं वो आपको करना है कि नहीं आपके hard disk में, वो पूछेगा। तो यहाँ पे ऑफकोर्स हम लोग को करना है चेंजेस और इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे नीचे आपको येस करना है और कंटिन्यू करना है, बस और कुछ नहीं करना। और हम लोग देखते हैं कितना टाइम लगता है, अभी थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, बट आपको और एक चीज़ का पूछेगा ये नेटवर्क मिरर्स के बारे में। तो यहाँ पे देखते हैं नेटवर्क मिरर्स के बारे में पूछ रहा है, तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू विदाउट नेटवर्क मिरर्स करना है, उसमें नो कर दीजिएगा इस। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे पूछेगा आपको क्या क्या इंस्टॉल करना है, तो यहाँ पे सब पे टिक करते जाइएगा इसक्योंकि ये सारे सारे जो सॉफ्टवेयर है ना वो सब मेन सॉफ्टवेयर है और अच्छे खासे सॉफ्टवेयर है, तो इंस्टॉल कर लीजिए, मज़ा आएगा आपको करने में। और कंटिन्यू कीजिए। और यहाँ पे देख सकते हैं इंस्टॉल होने के बाद आपको बहुत टाइम लगेगा, बट मैंने स्किप किया है। तो यहाँ पे गाइस जो आएगा वो है डिस्प्ले मैनेजर का ऑप्शन। तो यहाँ पे जो लाइट डी एम और एस डी डी एम है ना गाइस, वो बहुत ही थर्ड क्लास और आउटडेटेड और अच्छा लुक भी नहीं है उन लोग का देखने में डिस्प्ले मैनेजर का। पर यहाँ पे जो पहला जो ऑप्शन है जी डी एम थ्री, वो एक अच्छा डिस्प्ले मैनेजर है, मैं भी पर्सनली प्रीफर करता हूँ, तो वही सिलेक्ट कीजिए क्योंकि ये बहुत ही एकदम लाइट वेट है और एकदम अच्छा सा लुक भी देता है गाइस। तो वो सिलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू कीजिए और कुछ नहीं करना है आपको। और यहाँ पे इंस्टॉल होएगा सॉफ्टवेयर, थोड़ा टाइम लगेगा इस, और मैं स्किप कर दूंगा क्योंकि इतना बहुत बड़ा लंबा वीडियो अगर ये चालू रखूँगा तो। तो स्किप करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा आपको ग्रैब बूट लोडर का। तो ये तो गाइस मेन चीज़ है गाइस, इसके बिना तो आपका kali linux बूट ही नहीं होगा। तो यहाँ पे आपको येस करना है ऑफकोर्स, अगर नो किया तो आपका kali linux install होके भी कुछ फ़ायदा नहीं, बूट ही नहीं होने वाला। तो ये ग्रैब बूट लोडर इंस्टॉल कीजिए और येस कीजिए और कंटिन्यू कीजिए, और ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं। और ये लास्ट स्टेप है installation का, इसलिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। ये आएगा ऑप्शन तो समझिए कि ये लास्ट है, इसके बाद ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको। येस करने के बाद कंटिन्यू कर देता हूँ मैं। और यहाँ पे पूछेगा कि मैनुअल करना है कि ऑटोमेटिक, तो ऑफकोर्स ऑटोमेटिक करना है, मैनुअल थोड़ी करेंगे। तो यहाँ पे पहला जो ऑप्शन है वो हार्ड ड्राइव का, दूसरा है यूएसबी का। तो हम लोग को हार्ड ड्राइव सिलेक्ट करना है, यूएसबी मत सिलेक्ट करना। यूएसबी करोगे तो गाइस लटक जाओगे आप। तो यहाँ पे हार्ड ड्राइव सिलेक्ट कर लिया है मैंने। यहाँ पे देखते हैं हिताची का हार्ड ड्राइव हार्ड ड्राइव है, और कंटिन्यू करते हैं और यहाँ पे हम लोग का installation कंप्लीट हो जाएगा गाइस।
और देखते हैं कितना टाइम लगेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा वैसे तो। और installation कंप्लीट और यहाँ पे हम लोग कंटिन्यू करना है और कुछ नहीं करना है। और हम लोग का पीसी जो है वो रिस्टार्ट होएगा। और रिस्टार्ट हो गया गाइस, आपको करना क्या है कि आपको अपनी पेन ड्राइव निकालनी है कि जैसे ही आपका phone sorry PC left restart हो। और रिस्टार्ट हुआ, मैंने अपनी पेन ड्राइव निकाल दिया और यहाँ पे देख सकते हैं काली में हम लोग बूट होंगे गाइस। यहाँ पे देख सकते हैं आपको दोनों ऑप्शन दिखेंगे काली और Windows 7 के। तो मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा देता हूँ प्रॉपरली आपको दिखे। तो ऐसा जो स्क्रीन आएगा तो आपको बहुत ही सुकून महसूस होएगा, मेरे को मालूम है। काली इंस्टॉल कीजिए और Windows 7 आपको दोनों मिल गए तो कितना अच्छा लगेगा गाइस। तो अभी मैं काली, काली में पहले बूट कर लेता हूँ, फिर Windows 7 भी दिखाऊंगा आपको। तो यहाँ पे काली में फर्स्ट टाइम बूट होने में गाइस थोड़ा टाइम लगेगा। तो जैसे ये स्क्रीन आएगी तो आपको मन को कितना शांति होगा मैं लिख के दे सकता हूँ, बहुत ही मज़ा आने वाला है गाइस आपको। तो ये इंस्टॉल होने के बाद थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि फर्स्ट टाइम बूट हो रहा है गाइस, और पाँच दस मिनट तो लगेगा एटलीस्ट। मैं स्किप कर लेता हूँ वैसे तो। गाइस इसको मैं स्क्रीन मिरर नहीं कर सकता क्योंकि ये सेटअप हो रहा है एक्चुअल में, इसलिए मैं इसको स्क्रीन मिरर नहीं कर सकता। अगर मैं वर्चुअल बॉक्स में दिखाने जाता था तो पार्टीशन का प्रॉब्लम हो जाता, आपको नहीं समझ आता, इसलिए मेरे को कैमरा से करना पड़ रहा है। तो यहाँ पे देखते हैं जैसे हम लोग की यूज़र आ गया सामने, लिनक्स जो हमने नाम सेट किया था इस पर एंटर करेंगे और यहाँ पे पासवर्ड का ऑप्शन आएगा तो उसे पासवर्ड डालेंगे जो मैंने डाला था one two three four five six, और इसे हम लोग एंटर करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं जैसे कि हम लोग काली के विंडोज़ में सॉरी काली के अंदर आ चुके हैं ऑलमोस्ट। तो यहाँ पे देख सकते हैं और एंटर कीजिएगा इस चीज़ को क्योंकि लिए यहाँ पे कुछ ज़्यादा नहीं है करना है आपको। और यहाँ पे देख सकते हैं कि काली जो है वो प्रॉपरली इंस्टॉल्ड हो गया आपके फ़ोन में। अब आपको बहुत मज़ा आने वाला, मैं लिख के दे सकता हूँ क्योंकि ये बहुत ही एक अच्छा Operating System है, जैसे क्लीन Operating System है, आप देख सकते हो गाइस। और यहाँ पे मैं आपको थोड़े बहुत एप्लीकेशंस दिखा देता हूँ इसके। इसमें ढेरों सारे ऐप्स और हैकिंग टूल्स पहले से ही भरे पड़े हैं, यहाँ पे देख सकते हो, मैं आपको दिखा देता हूँ। और यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं कि इतने सारे, ये तो ट्राई करने में आपका साल चला जाएगा, इतने सारे टूल्स है गाइस। और ये सारे टूल्स पे अपने मास्टरी कर लेना तो हो गया आपका। और यहाँ पे देख सकते हैं कैरेक्टर वाइज भी टूल अरेंज्ड किए गए, तो बहुत ही एक अच्छा सा लुक दिया गया है kali linux को। जूम करके दिखा तो प्रॉपरली अरेंज्ड, मतलब बहुत ही एकदम क्लीन लुक दिया है ना kali linux का गाइस। विंडोज़ से ज़्यादा मेरे को ये kali linux पसंद आया गाइस, बहुत ही एक अच्छा सा लुक है, मिनिमलिस्टिक लुक दिया है गाइस। और अभी हम क्या करेंगे गाइस, इसको मैं पावर ऑफ करता हूँ या स्विच ऑफ करता हूँ और विंडोज़ में बूट करके दिखाता हूँ, क्योंकि आप बोलोगे भाई विंडोज़ पर भी बूट कैसे करेगा। तो यहाँ पे गाइस मैं विंडोज़ पे बूट कर रहा हूँ। और यहाँ पे पहले तो मैं पावर ऑफ करना पड़ेगा, यहाँ पे ऑप्शन दिया है पावर ऑफ और लॉग ऑफ, तो यहाँ पे पावर ऑफ करना है आपका पूरा बंद करने के लिए।
तो पावर ऑफ करके हम लोग चलते हैं विंडोज़ पे और क्या, तो पावर ऑफ जल्दी हो जाता है, बहुत जल्दी हो जाता है गाइस। और यहाँ पे फिर से स्टार्ट कर लेता हूँ मैं अपना लैपटॉप और यहाँ पे गाइस ऑप्शन दिखेगा मेरे को काली और विंडोज़ का, तो उसमें मैं विंडोज़ सिलेक्ट करता हूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं Windows 7 ऑप्शन आ गया। तो सिलेक्ट करने के बाद विंडोज़ में बूट करता हूँ। तो यहाँ पे गाइस थोड़ा आपको एनिमेशन अलग दिखेगा विंडोज़ का, ओरिजिनल विंडोज़ का, क्योंकि मैंने ये थोड़ा कस्टमाइज़ किया था कुछ सालों पहले और वैसे ही रखा क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है ये। तो ऐसे हम लोग देखते हैं अभी आगे कैसा एनिमेशन आएगा गाइस और विंडोज़ लोड होएगा कि नहीं। और यहाँ पे गाइस मेरा विंडोज़ तो लोड हो ही गया है, कर्सर दिखा रहा है और यहाँ पे मेरे अकाउंट्स भी दिखा रहे हैं गाइस। तो यहाँ पे मैं एंटर कर लेता हूँ और यहाँ पे पासवर्ड डालने के बाद देखते हैं हम लोग चल रहा है कि नहीं हम लोग का विंडोज़। तो यहाँ पे हम लोग का विंडोज़ प्रॉपरली लॉगिन हो चुका है एकदम परफेक्टली विदाउट एरर। तो आप बोल सकते हो कि आपका काली और window without any error install हो गए आपके लैपटॉप, पीसी या कोई भी डिवाइस पे गाइस। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉपरली। तो thank you for watching my video.
So guys आपको आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना। और गाइस आज का लाइक एम रखते 500 लाइक्स गाइस, दस हज़ार सब्सक्राइबर्स के 500 लाइक्स तो होने चाहिए गाइस। और मुझे बताना कि आज का पीसी का ट्यूटोरियल्स कैसा लगा गाइस, क्योंकि बहुत सारे चीज़ है जो मैं मोबाइल में नहीं कर सकता विदाउट रूट के, इसलिए मैं पीसी पे थोड़े बहुत ट्यूटोरियल्स बताऊंगा। और टेंशन मत लो कि मोबाइल्स पे भी ट्यूटोरियल आएंगे guys. Thank you for watching my video, peace out.